खुषामधीर आपका स्वागत है नए दिन नए रसीपी के साथ आग में आपको अंडमान फिस्करी बनाने की रसीपी बताऊंगी यह गोबरा मच्छी है इसे मैंने काटके साफ करके रखिए साब करके विनीघर से धोगए मैसे बड़ा मच्छी हमेचा विनीघर से धोगए रखना तो यहीं को पानी में डालके रखिये इंव्ली का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है मच्छी में दो प्याच को मैंने बारीक चॉप करके रखिये दो प्याज को जैश्य मिर्च्अ मिर्ची क्रलाइदे ज़्य करें यास है किसा ब्समीन हम जर्डें प्राइदेंगा में हाफ चमल नमक डारूंगी हाफ चमल हवदी पोड़ा डारूंगी अब इसे मिक्स करके मैं 10 मेट तक रखोंगी उसका बाच फिर मैं ऐसे बनाऊंगी यह पांच पोड़ा में इसमें जीरा सॉंप मेथी राई और कलॉंजी रहते हैं जब मैं फिर्स बनाती हुद मैं यहीं डागती हूं इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है अचार का फ्लेवर आएगा है यह प्लेवर तेल हमारा गराम हो गया है मैंने मस्टर ओएफ अच्छा से गराम होने का बाद इसमें अम लोगे दालेंगे नहीं तो इसका स्मल रहेगा जो मैंने पाट कोरम दिखा है थी वो एट कर देंगे वो अच्छा से चटकने लगेगा मैंने दो प्याज को बारी चौप करके रखिए रिप्याज को ओभी आच करतेंगे अब इससे हल्का सुनेरा होने तड़ हम फ्राई करूंगे फिश्क नरी फ्राई करके बनाते हैं लिए फ्राई करके बनाने में उब्लेवर करके बनांगे वाव थेल सारा फ्लेवर में रहाएगा बहुत ही टेस्टी लगता अब प्याज मारा हल्का पिंग कलर हो गया है वस इसी में अध्रेक लश्ण को पेस्ट को एड़ करेंगे इसी में टमाटर को पेस्ट करके रखी थी वह भी एड़ करेंगे आप कट करके भी डाव सकते हैं अब इसी अच्छा से फ्राई होने देंगे हैं 2-3 मिनाट तब अब तमाटर मार अच्छा से फ्राई हो गया है वस इसी में करी लीव और जो हरा मुट्ची रखी थी में उसे अच्छा कर दूगी आप हरा मुट्ची हटा भी सकते हैं अब श्राई तयुक्त अब इसी फ्राई करके फिर मैं से मसाला अट करूंगी को अनुछ अब एक चमाटर सक अच्छा सक तब प्राई होगी है भाषि में जू मसाला मैं तil युक्ति असर ताथ मसाला अट कुभी विशाए करें यह करी यह प्लेन डाइस कसंद भौती अच्छा लगता है खाने में बहुत अच्छा तेस लगते है अब इसमें थोड़ नमक एड़ करणेंगी आपना हिसाप से दाले फिर अच्छी में भी नमक है अब इसमें थोड़ पानी आइड करके मैं पाट मेर तक मसाला को पकाऊंगे अच् मासाला में अच्छा स recovering होगी है अब गैस को मेडियं में रखेंगे काषी है उसे में आट कर दूगे कर सी मसाला को बहुत ही अच्छा फूसब्स रहाता है करी लीवंके बहुत अच्छा फूस्ब्स आता है अब मैं इसमें पािए डालूंगी अब अपना हिसाब से ग्रेवी रखें अब इसे पांस से चे मेट में और पकाऊंगी इसे अच्छा सूबरने का बाद फिर मैं इसे मीडियम करके पकाऊंगी उसका बार मैं खट्टा हेट करूंगी तो नारा पांच मेट हो गिये गैस को मैंने सीम में रखे पांच मेट तक पकाई है बहुत ही अच्छा खुसबू आता है अब इसी में कसूरी में तिये एक चमट क्रेस करके रखी थी उसको एड़ कर दूंगी यह यह जो चिकर फिस करी है मेरे पापा को बहुत ही पसंद था बहुत सौक से खाते थे मैं बनाती थी तोसे बहुत ही पसंद था अब मेरा अब दुनिया में नहीं है आप सब मेरा की दुछा करिए उसकी आ साथ में खट्टा जो में शुछ करके रखी थी पाए निकाल के प्यूरी है उसे एट कर दूंगी अब इसे में दो मिनट तक पक तुल्कुर्ण शवाहुआँ पार हमारां अमनोर आंडवान स्टेल पुम करी बनके त्यार है यह बहुत ही टेस्टी प्लेणयास थे मैं रॉटि छे SIM makes अनॉरे। असला सकते ईजये सुछ सब आपक होड़ारेACRI से अध ढ़र सब्सके साथ़् Set लिए इस तरह एक बना के देखिए इसमें क्या है फीस जो है बहुत ही सॉफ्ट रहता है ऐसी तोड़ने से तूट जाएगा जो फ्राइ करने से तो हल्का सकत हो जाता है परफिस करी का रेसिपी आपको पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक भी करें सस्क्राइब भी करें और कमेंट भी करें शेर भी करें तैंक यू